दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए जेमडी न्यूज चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेश्ट न्यूज वीडियो सबसे पहले दोस्तो स्री देवी के अचानक दुनिया छोड़ जाने से विरान हुआ बोलिवूड और वहीं उनकी बेटी जानवी भी अकेली पड़ गई है बता दे कि जानवी ही स्री देवी के सबसे ज्यादा नजदीक थी ऐसे में जानवी ने अपना 21 बर्थडे अपनी मा के बिना ही मनाया और वो बहुती सादगी से मनाया गया जानवी अपना 21 बर्थडे बहुती मायूसे से मना रही थी इस दोरान वहें एक सिंपल सूट में नज़र आई उनके सामने एक सादा केक रखा गया खबर है कि स्री देवी दूबई से आने के बाद जानवी का बर्थडे बड़ी ही धुमधाम से मनाना चाती थी इतना ही नहीं स्री देवी अपनी बेटी के लिए कई सारे गिफ्ट भी लाने का प्लान कर चुकी थी और एक आलिशान पार्टी भी देना चाती थी लेकिन इस स्री देवी के चोका देने वाले दिदन ने सारी उम्मीदों पर पानी फिर दिया बता दे कि बोनी कपूर स्री देवी की इस इच्छा को पूरा करते नजर आ रहे हैं वह बेटी के बर्थडे को सेलिब्रेट कर रहे हैं उन्होंने घर पर एक छोटी सी पार्टी का आयोजन किया है जिसमें सिर्फ परिवार के लोगी सामिल हुए तो दोस्तों उमीद करते हैं आपको हमारे द्वारा बताई के जानकरी पसंद आई होगी हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें